हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी यहां बिल्कुल एक दम ठीक हूँ आज हम लोग चेठा दाल जी का एक दम वन पसंद जलेवी फाफ़डा बनाने वाले हैं बहीं जलेवी फाफ़डा तो बनता ही है ना और जलेवी की बिना तो के वीडियो को स्टार करते हैं तो फाफ़डा बनाने के लिए सबसे पहले हम ने लिया है एक कब बेसन बेसन को आपको चान लेना है चानना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों इससे क्या होता है बेसन एकदम सॉफट भी हो जाता है और इसके जो बारिक बारिक पार्टिकल प्रिलेंगे हातों से ही और उसको इसमें एड कर देंगे बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर जाएगा अब यहां देखिए यहां है मेरे पास एक छोटा चम्मच जितना पापर खार पापर खार वैसे मार्केट में आपको इसली मिल जाएगा लेकिन अगर नहीं मिलता है तो बेकिंग सोडा का यहां पर यूज करेंगे बेकिंग पाउडर नहीं बेकिंग सोडा का और वो भी कितना करेंगे इसका जस्ट हाफ याने की आदा चोटा चम्मच ही आपको बेकिंग सोडा का यूज करना है इसके बाद में स्वादनुसा नमक एड करेंगे मैं तो नमक एड़ करना है जिससे इसका एक डो जैसा बन जाए बस बहुत ज़्यादा पानी एड़ करने की बिल्कुल भी ज़रुत नहीं है लेकिन हाँ इसका जो डो है वो सॉफ्ट होना चाहिए टाइट वर हमें नहीं लगाना है इसका डो को हमने बान लिया है अब जो वो हमारा छोट चमच था उसी चमच से नाप करके तीन चोटे चमच इसमें हम ऑईल अभी एड़ कर रहे हैं और आटा पुरीतर से गुन जाएगा ना उसके बाद में हम जो लोहिया है उनको भी हम ऑईल में डिप करके फिर बनाएंगे वो कैसे करेंगे वो मैं आगे वीडियो में आपको क्लिबला दोंगी तो तीन चोटे चमच दो चमच में डाल चुकी हो और यह तीसरा चोटा चमच यह उइले में हम एड़ कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे मसल मसल के मिक्स नहीं करना है सिर्फ आपस में बाइन कर लेना है यह देखिए इस तरीके का तो चलिए अब देखते हैं अब हम हमें कैसे बनाना है फाफड बना यह देखिए लोग हमने निकाल लिया है इसको रोल करये और उसके बाद में हमें क्या करना है के एक तरफ चड़ा हुआ है ऑर उस करने के बाद में इस तरीके से इसको लंबा सा बेलेंगे ये देखिए लंबा सा हमने इसको कर लिया है और अपने हतेली के साहता से इसको हमें यह तेली का जो यह वाला हिस्सा होता है ना इदेखिए नीचे वाला जो हिस्सा है इससे की साहता से हम इसको हलके हाथ से बीच में बिल्कुल बीचो बीच प्रेशर देते हुए आगे की तरफ बढ़ाएंगे अगर हमारा डो एक तम पर्फेक्ट लगा है तो इसको इस तरह से बढ़ाने में इस तरह से हाथ से बेलने में बिल्कुल भी परिशानी आपको नहीं आएगी जो एक्टर डो हाथ में छूट जाता है उसको हम वापस से डो में एड़ कर देंगे और यह देखिए इसके बाद में आपको क्या चाहिए इस डो को निकालने के लिए हम देखते हैं कि हमें कैसा नाइफ की जरुवत पड़ेगी यहां पर देखिए यह जो मेरा नाइफ है यह देखिए इस तरीके से यह मुड़ जाता है आप देख रहें इस तरीके के नाइफ आपको चाहिए नाइफ को हमें इस तरीके से तो यहां पर देखिए यह जो हमारा ओइल है यह हलका गर्म है यह निकाल दिया अलग से अब हम इसको फ्राइब करेंगे तो यहां पर देखिए यह जो हमारा ओइल है यह हलका गर्म है यानि कि बिल्कुल हलके गर्म तेल में हमें इनको फ्राइब करना है कैसे पता चलेगा कि फाफ़ड़ा फ्राइब हो गया है जब जहाग खतम हो जाएंगे तब हम इसको पलट देंगे और दूसरी सेट से भी फ् तब तक इसको फ्राइब करना है चलेए और हम बना लेते हैं अपने फाफ़ड़ा यह देखिए लोई हमने निकाली अचा फाफ़ड़ा इतना ही बड़ा बनाना जितनी बड़ी आपके कड़ा ही हो क्योंकि मैंने भी एक बड़ा सारा फाफ़ड़ा बना दिया और फिर बा आपको बिल्कुल भी परिशानी नहीं अगर अगर eg quaraj Aware इस वजहता है कि हातों को जब आगे के तरह बड़ा रहें तो वह साथ के साथ में खिषता जारहा है क्थार इसत मतलब क्या हुआ कि जो हमारा फाफ़ड़ का जो त्ब जत दो थाए वो सही नहीं लगा या तो वह इस वज़े से वो निकल रहा है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी एट करके उसको फिर से सॉफ्ट कर लें तो हमारा डो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा फाफ़रा एकदम परफेक्ट बनेगा और अगर इसमें बहुत जादा ओईल की मात्र होगी ना उपर आपने बहुत जादा ओईल लगा दिया तब भी वो साथ की साथ में निकलता जाता है आगे के तरफ प्रेस नहीं होगा यह देखिए इतनी आसानी से यह बन जाएगा अगर हमारा डो एकदम परफेक्ट होगा एकदम जो शार्प हो वाली साइड है उससे हमें इसको स्क्रेच करना है और अपने नाइफ को आप बार बार क्लीन कर लें सर्फेस को भी आप क्लीन कर लें यह देखिए एकदम अच्छे से कट गया दूसरा फाफ़ड़ा भी तेयार है चलिए ठटा फद से जलेबी पर बना लेते हैं तो यहां देखिए मैंने बैटर को एक Chanel में भर लिया है और इसको हम ऑईल में डालती जाएंगे जब हमें जलेबी का बैटर ऑइल में डालना है तब ऑईल करम हो चाहिए और हम जलेबी को डाल देंगे ना इस तरह से पोर कर देंगे उसके बाद में आपको गैस की फ्लेम को बिलकुल लो कर देना है और लो फ्लेम पर अच्छा गोडन कलर आने तक फ्राइ करना है अब आप कहेंगे कि आपने डो की रेसिपी तो बताई नहीं यार मैंने बताई है म आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिएगा वहां पर मैं आपको रिटन में इसकी पूरी रेसिपी और पूरा जो डो हमने कैसे बनाया है क्या क्या इंग्रिडेंस इसमें लगे है वो मैं आपको पूरा एविलेबल करवा दूँगी तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन एक दम से अंदर भर जाएगी जो आपकी चाश्नी है वो बहुत ज़ादा गरम भी नहीं होने चाहिए लेकिन थंडे नहीं होनी चाहिए गरम हो गरत्क है जैसे कि चाश्नी फोड़ी चिपचीपी सी बनाने हैं जैसे हम गुलाब-जामून के लिए बनाते हैं वैसी है एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी जलेवी देखिए बन करके तयार हो चुकी है कितनी क्रिस्पी लग रही है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अच्छा यह जो रेसिपी है यह एकदम इंस्टेंट वाली है बिल्कुल पर जाद मेहनत नहीं करनी है आपको बस अभी सोचा अभी बना नहीं दुम दोड़े हो और अरभी खा will you झाल से भोते आसां सी रेसिपी है तो जल्दी से किचन में दऊच़ जाए है यह तक रही है कि एकदम कमस्याव गलम ही पानी अने लगाना देखकर कितनी जड़ा तेस्ट लग RAM लया है एकधम क्रिस्पी बहुत ही जलदी और इंस् परफेक्ट रेसिपी है तो इसको जरूर से ट्राइ कीजिएगा, कैसी लगी आपको रेसिपी मुझे कमेंट सेक्षिन में बताईएगा, अची लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा आज हम लोग गुजराती खीचू बनाएंगे, मुझे लगता है कि आप सभी लोग ने वो एपिसोड तो देखा होगा जिसमें जेट हैलाल जी खीचू बनाते हैं और जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता, आज हम वही वाला खीचू की एकदम परफेक्ट रेसिपी देख स्टार्ट करते हैं, तो खीचू बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोड़ी में हम एक कटोड़ी से माप करके तीन कटोड़ी पानी लेंगे, आपको मीजरमेंट्स का बिल्कुल घ्यान रखना है कि जिस कटोड़ी का आप आटा लेंगे ना उसी कटोड़ी से आपको पानी तो बिल्कुल फुल भरके से slow호 से कटुरह करके 3 पानी ले लिoup है उता लेक समय अब मेह चमंड चेथ किल अचछ दालेंगे अधर चमंड ऑजवाइं डालेंगे आधर चम चीज में सफेयर तीर दालेंगे सफियत दिल अगर आपके पास ना हो तो आप इसको स्किप कर दीजेगा लेकिन इससे थोड़ा सा क्रंची फ्लेवर आता है इसलिए इसको डाला जाता है अब इसमें स्वादान सार नमा कैट कर देंगे इसे के साथ हमने क्या किया कि दो तीन हरी मिर्च को बारिक बारिक चॉप करके मतलब इसको थोड़ा से ग्राइंड कर लिया दरदरा सा इसको पीस लिया है ऐसा बना लिया आप चाहे तो पेस्ट भी बना सकते है इसका बिलकुल या फिर आप अदरक और हरी मिर्च दोनों को मिला कर भी पेस्ट बना सकते हैं तो यह दोनों तरह से ऑप्शनल है आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं सबी चीजों को mix कर देंगे और यहाँ पर gas को on करके हम इसको boil होने के लिए रख देंगे अभी तक हमने gas को on नहीं किया था सबी चीजों को डालने के बाद में gas को on करेंगे और अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा हरधनिया भी इसमें एट कर दिया है आप चाहें तो हरधनिय का paste बना कर डाल दें हमने थोड़ा सा बारिक बारिक चॉप करके इसमें डाल दिया है अब सबी जीजों को mix करके इसको ढख करके एक दम अच्छा सा boil आने तक इसको boil करेंगे high फर्मल पैकेट में मिलता है बहुत सफ्टा आपको इजीली मार्केट में मिल जायेगा बेकिंग पाउडर नहीं इनों नहीं सिर्म इससी करना है अब यहां पर देखिए जिस कटोरी से हमने पानी अधना उसे कटोरी से नाप करके इक जीक हमने चावल कारटा ले लिया है आ इसके अलावा आपको क्या करना है एक बेलन लेना है बेलन के पीछे वाले हिस्से से हमें इस तरीके से इसको continue चलाना है आपने देखा होगा कि मैंने इसको आजरावल के आटे को डालते के साथ में इससे चलाना स्टार्ट कर दिया था अगर आप सिर्फ इस पूंज से या फि इसको बेलन की साथा से म्क्स करें और जब आपको लगता है कि अक्छे से मिक्स हो गया या अटा तब आप इसमें पिर इस पूंज से या स्पैचुल से किसी वी चीज़ से मिक्स कर सकते है जब अगर अगर आपने गयस को बंद कर दिया है तो जब आटा एक सार हो जाए तब आप गैस को अन कर लें और गैस को कम किया तो फिरब मीडियम फ्लेम पर इसको बना लें जब आप देखे हमारा यहाँ पर आटा इदम एक सार हो चुका है बिल्कूल भी इसमें घठाने नहीं दिख रही है तो अब मैं यहाँ पर स्पून का यह उस करूं कॉंटिटी का फर्क होता है डख करके दो ती मिनट के लिए इसको पकाएंगे अच्छा एक जरूरी टिप है कि अगर आपको लगता है कि आपको खीचू है वो थोड़ा गारा हो गया है पानी की मातरा के पर कम रहे जाती हमारा अंदाजा सहीं नहीं होता है तो ऐसे में गरम करके एड़ कर ते एकडम परफेक्टाएगा यह आपर देखिये हमारा खीचू को हमें पकाते वे दो मिनट की और पका ले हर आप ता एक दम पर genCya कर सकते हैं कि आपका खीचू है उसकी कंसिस्टेंस कैसी है कर आग को लग रहा है कि और थोड़ा सक गरम पानी एक पर मिनट के लिए और पका लें और अब ता एकदम परफेक्ट खीचू बनकर तयार हो जाएगा तो यहां पर देखिए मेरा खीचू एकदम मुझे परफेक्ट लग रहा है इसको एक यह हमारा खीचू पक्क कर तियार हो जाएगा है अब अम सर्व कर लेते हैं अच्छा एक चीज और मैं बताती हूं आपको कि खीचू अप्का गैस को आफ करके इसको अगर दक करके छोड़े और फिर आगर आप उसको सर्व करेंगे न तो इसका टेस्ट और भी ज़दा चाहे गा व terrific अज और पे जश्व करेंगे जब हमने बोल में ट्रांसफर कर लिया है तो इसके उपर हम एड़ करेंगे मुंफली का तेल वैसे आप कोई भी ओईल एड़ कर सकते हैं लेकिन क्योंकि आपको पता है गुजरात की तरफ मुंफली का तेल जादा यूज किया जाता है तो हमने मुंफली का ओईल इसमें अचार का मसाला जो हम अचार वगरा के लिए उसकरते ना वही वाला मसाला है अचा अजर यह ना हो तो बिल्कु भी परिशान नहीं हो ना आप लाल मिर्च भी इसमें एड कर सकते क्योंकि आपने देखा हमने लाल मिर्च एड नहीं की ती तो यहां पार हमारा जबजदस्त अजिया cinema एक न पर्फेक्त कुज्राती खीच्वीचू बनकर सेयार हो गया है बहुत ही टेस्टी लग रहा है और एक बहुत ही अच्छा आप सको ब्रेक्पास्ट में बना सकते हैं शर्म को स्नेक्स में बनायगा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी ह mocले को Hungarian होकसी मिलेगी यहा आपको यह कैसा लगा चलिए अब बरते अपनी किचन टेप की तरफ तो आज की किचिन टीप है कि यदि दो बरतन आपस में फच जाते हैं तो जहां से वह फसे है ना वहां पर थोड़ा सा तेल लगा दीजिए और आदे गंटे के तक उसको ऐसे छोड़ दे थोड़े बाद ज किचियो वह भी बताईएगा कि टिप कैसे लगी वह भी बताईएगा ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा तो आज हम लोग पनीर घोटाला बनाएंगे यह सूरत का एक स्टी किचिन टिप मिलेगी इस वीडियो से लेटेड नहीं है बिल्कुल अलग है और बहुत ही ज्यादा वह यूसफुल रहेगी आप लोगो के लिए तो चलिए देखते हैं कि हमें यह पनीर घोटाला किस तरीके से बनाना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे एक कड़ाई कड़ाई में लग बाग दो बड़े चमच इतना ओई हमने डाल लिया है यहां पर हम बहुत थोड़ा सा ही ऑल का इस वक्त यूस करेंगे ऑल के गरम होने के बाद में लग बाग थोड़ा सा एक चोटा चमच इतना हमने जीरा इसमे अट कर दिया है जीरे को हलका सा हम भून इस तरीके से इसके साथ में थोड़ इसी हींग भी हमने एट कर दी है हींग से बहुत यच्छा इसका फ्लेवर आता है अगर आप चाहें तो इसमें प्याज लेसून का भी यूज कर सकते हैं मैंने आप पर प्याज और लेसून दोनों में से ही किसी भी चीज का यूज नही अट किया है यह इसलिए अट किया है तो इसके हमारा जो परीर घुटाला है उसका काफी अच्छा आज आजएगा इसके बाद में हमने दो मीडियम साइज के टमाटर को एक दम बारिक साथ कर लिया है आप चाहें तो इसमें ग्रैंड बी कर सकते है इसका पेज भी बनाया सक और एकदम सॉफ्ट से हो जाएं क्योंकि बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं तो जादा इसमें ताइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा इस में फोड़ी सुखा धनिया इसमें डाल दिया है सुखा धनिया जब उसमें खादा नम्क काड़ назв नमक के मातार आपाव्य जैदा सकती,殷ट से जादा लगेँ लाल बिर्ज के मात्रा थोड़ी सी कम ही रखे कि बच्चों को तीखा जादा ना लगे इस वजे से और थोड़ा से इसमें डाला है तो आप पाव भाजी मसाला दाले और रोटी पराटी के साथ चाहें तो फिर आप गर्ण मसाला एड कर सकते हैं तो पानी पानी रिखल हो थितना पानी आप है और कर रुखने से और पानी वर की दाने बोग्या कॉऔर झाल ने लग आप तो पानी पेसे चाहें ह IyaET इस को अब आमची ड़ी के लिए पकाना है जब तक पानी बॉइल जाती और साज coffee अब पानी में बॉइल आने लग गया है तो अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर देंगे इस वक्त और इसको थोड़ सी देर के लिए हमें पकाना है और अब इसके बाद में हम इसमें एक बड़ा चमच जितना बटर मैं आपको पताया था ना कि बटर भी हम एड करेंगे इससे कि क्या हो का फिल सॉल्ट इसमें और भी आइड हो जाईगा इस वज़े से हमें स्टाटिंग में सॉल्ट थुड़ा सा कम ही अट करना है और शॉल्ट महांतर चुट सी कम हेंजाधा कर सकते हैं सिर्फ 1 मिनट के लिए हमें इसको पकाना होगा क्योंकि पानी हमारा पहली ही पखचुका है सभी चीजे पहले पख चुकी है अब हम इसमें डालेंगे चीज को ग्रेट करके, हमने यहाँ पर प्रॉसेस चीज का यूज के इसको ग्रेट करके डाल दिया है, और चीज का फ्लेवर ना पनीर घुटाला के अंदर काफी अच्छा जाता है, तो आप इसकी मातरा थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं, मैंने यहाँ अब अब दोनों भी आट कर सकते हैं, और अब आपकी मर्जी है, आपकी मर्जी है और आप इसमें देख सकते हैं कि वग्रा बिल्कुल निकल चुका है, तो आप अब भी तक बड़ा चम्माज टोमाटो केचप, यहाँ बहुत ज़रूरी है, इसी से इसका फ्लेवर निकल न बटर चीज के साथ और अब भी वीडियो को बंद नहीं करना यह आगे किचंट बी देखनी है तो यहां पर हम थोड़ा सा पाव का पीस लेंगे और उसको हम अपनी भोडाला के साथ में इंजोय करेंगे और यह बहुत जादा टेस्टी लगा था सच में दोस्तों बहुत तेस देखते हैं जब भी हम कोई चीज तलते हैं तो तेल काला पड़ जाता है उसे साफ करने के लिए पहले तेल को ठंडा कर लें पूरी तरीके से और उसके बाद में तेल को दुबारा गरम करके उसमें थोड़ा सा नीबू का रस एड़ कर दें इससे क्या होगा तेल बिल्कुल स राजा रानी पराठा शायद आप लोगों ने इसका पहले नाम सुना हो या फिर ना भी सुना हो यह इतना टेस्टी होता है दोस्तों कि इसके आगया पिज़र बर्गर वगरा सब कुछ भूल जाओगे बनाने में थोड़ा सा यूनिक है ऐसा पराठा शायद आप लोगों शिम्ना मिर्च हरी मिर्च इसको अपने बारी बारी चॉप करके इसमें डाल दिया है इसके लाब अगर आपको और भी कोई वेजिटेबर्स पसंद हो तो आप इसमें एड कर सकते है तोड़ी सी अद्रक को आपने ग्रेट करकी ले लिया आप चाहे तो लेसर और हरी मिर्च कि इसमें डालेंगे थोड़ा सरो मक लगब लगब अदा चं इतना मैं आपको अच्य साली सब्ची अब अधने उपारी का कर ले लिया है और मशूल दिबगे बारी करके हम थोड़ा सरफ अच्छिए क्या है कि इसका है इसका दिली होग से मेंने एक रिलित हो लोग यहां सा चोड़ देंगे में डख्रेश वगर की ज़रुत नहीं है एक्चुली क्या है कि हमें इसके अंदर का पानी नेकालना है जितने भी सबजिया है जिससे कि हमको स्टफ करने में इसमें आसानी होगी बहुत ही इजी वाली स्टफिंग होती है इसकी अब सबसे पहले हम लोग लग यह इस तरह से लगरती हूए और इसके बाद में थोड़े थोड़ा पानी डालती हम इसका आटा गुनना है जैसे हम नौर्मल आलू अगरमा पराथे हया बनाते हैं और बिल्कूल यह सही गुनना है ना तो जोड़ा सौन्थ होता है वो रोटी से थोड़ा सा टाइट होता ह लगबग इस तरीके का आटा हमें गून का तियार करना है आटा हम लोगों ने गून लिया है अब इसके उपर हम थोड़ा सा ओईल लगाएंगे और लगा करके अच्छे से ओईल में लपेड देंगे जिससे की बिल्कुभी सुखी गी इसकी परत और इसको 10 मिनट के लिए जाएंगे बहुत ज़्यादा आटा है इस वाले स्टैप से सारी सब्जियों में से पानी निकाल तिया है और अब इसके अंदर हम एक करेंगे एक अबला हुआ अलू को हमने अच्छे से बॉयल कर लिया और इसके बाद में ग्रेट करके डाल रहे है आप इसको ऐसे भी मैश के अंदर स्टफिंग के लिए अब इसी के साथ में इसमें कुछ मसाले डालेंगे थोड़ा से हल्दी पाउडर थोड़ा से लाल मिचका पाउडर धनिया पाउडर साथी में थोड़ा सफेद नमक काला नमक भुना हुआ जीरा चाक मसाला और थोड़ा से गरम मसाला इन सभी यहां पर आटे की एक लोई बना करके इसकी एक रोटी जैसी हम बेल लेंगे पहले तो आता एक दम पर्फेक्ट लगा है हमारा बिल्कुल भी ना तो नरम है नहीं टाइट है अब यहां देखिए हम अपनी स्टफिंग इसके अंदर फिल करेंगे एक टिप आपको देती हूँ स्टफिंग इंदर आप लगबग एक चम्मत जितना मेरा मिक्स कर लीजिए उसके बाद में जब आप स्टफ करेंगे ना आपको बिल्कुल भी परिशानी नहीं नहीं और यह वाली टिप आप किसी भी स्टफिंग के लिए यूज कर सकते हैं से अलू के पराठे बना रहे हो तो इसमें भी आप यूज कर सकते हैं यह बहुत अच्छी टिप आपको सरूर काम आएगी अचा यह वाला जो पराठा है ना आपको अगरा सूरत में आप लेने जाए तो स्टीट फूड में यह लगबग लगबग 200 रुपय का एक पराठा मिलता है जो कि हम घर परियास बन सुखे मेदे में लपेट करके पहले हाथों से फेला लेंगे से क्या होगा स्टाफिन है वो चालो तरफ अच्छे से पैल जाएगी इस तरीके से महाँ जो पराठा मिलता हो और बड़ा होता है हमने तो घर के साफ सा छोटा साइस का बना लिया है और अब बेलर के हलकी हलकी ह इसके ओपर डालेंगे हम थोड़ा सा मैल्टी बटर आप मैल्टी बटर की जगे पर यूज कर सकते हैं लेकिन जो मिलता है सूरत में उसको अमूल बटर के साथ में बनाया जाता है तो आप चाहे तो बटर साथ बना ले घी से बना ले या फिर ऑल से बना सकते हैं पराठे को पर लगाएंगे, फिर से हम अमूल बटर, मैटिट बटर हमने आपर यूज कर रहे हैं, बटर से हम दोनों तरफ से इसको ग्रेस करेंगे और इसको पलट-पलट कर हमें क्रिस्पी होने तक अच्छे से कोक करना है, वहां तो क्या है कि बहुत जादा बटर वगरा यूज किया सकता है, वह आपकी चॉइस है पूरी तरह से, बस असको दोनों तरफ से अच्छे से बटर लगा करके या और वगरा लगा करके दोनों तरफ पलट-पलट कर मीडियम फ्लेम पर अच्छा सा क्रिस्पी और गोल्डन कलर आने तक इसको कुक करना है, कभी इसका टेस्ट अगर इसका फ्लेवर होड़ा सा अलग ही आता है, क्योंकि बेसर और सूजी दोनों ही हमने मिक्स करिए इसके साथ में तो यहां देखिए, एक तम क्रिस्पी सा हमारा पराथा बनकर के तयार हो गया है, इसको प्लेट में ट्रांसफर कर लिया है, अब इसको सर्फ करने का तर अब ट्रांसपी सा है, चाहिं के तो अब लगेघ का तो ब tusut देंगे लिए, तो झाल अ पर बसके डड़ी हो दो उसके करें करना है उसके बाद में गराया है उसके एंदर आले थिर से to बुop आलेगे हम फिर एक अठीज करें के तो प्लेवर थोड़े उसके यहादे तो इसका फ्लेवर बहुत ज़ादा अच्छा आएगा तो बटर के साथ में इसको खलक अगा लो फ्लेम पर भूलेंगे बहुत हलका सा आप चाहे तो इसमें और अगर अगर आपको नमक पर चाहट मसाला थोड़ा कम लगता है तो आप इस तैंपर और अगर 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 रोस् सब्लाफिब को आप हम पल्टकी साहता से पूरे पर अचे से फेला देंगे यानि के मैं चिपका लेंगे इसको पराठे के उपर एक दब गरम गरम है तो स़ड़ीयों में तो असको खानेका मज़स अलगी ओगा सिलिय इसको बनायेगा, आपको अपुत जादा पसंदा आए पूरी तरह से कवर करने वाली हूँ चीज के साहतर से अच्छा आप में इसको सर्फ करने के आपको दो तरीके बता देती हूँ कुछ लोग तो टोड़ अब भादर साथ में अगर बग्छों को नहीं पसंद है इस प्राइप से चाहने बना सकते हैं जैसे में आ आगे आप को वीडियो में तिखाने वाली हो तो आप प्रोसेज दोनों को ग्रेड करके डाल ली जी उसके आप डाली थूड़ासा चाटमसाल इसी के साथ में तोड़ा सा हराधनी इसके उपर स्पिंकल कर सकते हैं तो यह बिलकुल सिंपल तरीका है लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है अगर बच्चों को मियोनीज वगरण नहीं पसन किसी को या पिर आपको पसन नहीं हो ताप इस तरी किसी सफ कर सकते हैं तो बस इसको कट करती पहले से क्या है एक पराठा इसको हम अमने कंता हुकत होता है मसं बच्चों की नहींरता प्राठा के लिए अमने करते एक बढ़ा प्राठा के में नहीं अर्क में Sakit ज़्तु घॉम्त C kidding complacuters से में सब्सक्रीगें तो स्वात फोर फट्च जू एक दम ब जवाब इस्टी सूरत का सीमस राजा रानी पराठा बनकर तैयार है आपको आज का यह जूनिक सा पराठा कैसा लगा मुझे कॉमेट करके बताएगा कब बना रहे हैं वह बताएगा अकर वी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा साथ में नो इच हुँण कर दो झाले हैं उनर साथ में पाले वाघक हैं जर इस्टार वी अले राणी जरूरो को दोन्त वी पर अजानी आपको बनेख़ता हैं चरही करके दो कर दो दो